दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे परिवार LEARNING DAY पर। और दोस्तों मैं हूं आपके साथ आपका अपना दोस्त Saurabh ojha। साथियों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि यूपी में ऐसे कौन से टॉप टेन ब्रांचें हैं जहां से अगर आप डिप्लोमा करते हैं, मतलब जहां से अगर आप polytechnic करते हैं तब आपका जो प्लेसमेंट होगा या फिर आगे आपको गवर्नमेंट सेक्टर या फिर प्राइवेट सेक्टर में जॉब बहुत आसान तरीके से मिल सकती है। तो आज के इस वीडियो में हम टॉप टेन ब्रांच के बारे में बहुत अच्छे तरीके से डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों मैं एक एक ब्रांच के बारे में आपको बताऊंगा, उसके पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप polytechnic entrance exam 2024 की तैयारी कर रहे हैं, आपने polytechnic entrance exam 2024 या फिर IERT 2024 का फॉर्म फिल कर रखा है तो LEARNING DAY से आप जरूर जुड़ें, क्योंकि LEARNING DAY करवा रहा है polytechnic entrance exam 2024 और IERT exam 2024 की कंप्लीट तैयारी बिल्कुल फ्री में इसी YouTube channel पर बिना किसी पेड बैच के। आप हमारे साथ Telegram, Instagram, WhatsApp group पर जुड़ सकते हैं, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आपको कंप्लीट तैयारी बहुत शानदार अंदाज में करवाई जाएगी। क्लास स्टार्ट है, आप रेगुलरिटी से क्लास देख सकते हैं, रेगुलरिटी से क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए स्टार्ट कर देते हैं जो टॉप टेन ब्रांच के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। इसमें दोस्तों सबसे पहली जो और जब सबसे फेमस ब्रांच आती है, सिविल ब्रांच एक ऐसी ब्रांच होती है जिसके बारे में हर एक polytechnic या फिर बीटेक या इंजीनियरिंग करने वाला बच्चा जानता है और उसका कहीं ना कहीं टारगेट, कहीं ना कहीं उसके माइंड में ये माइंड सेट होता है कि उसको सिविल कॉलेज, सिविल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा करने का चांसेस मिल जाए। Top college कौन-कौन से होते हैं, इससे रिलेटेड मैंने आपके लिए एक ये वीडियो बना रखा है, आप इस वीडियो को जरूर देख लेना। ये वीडियो आपको चैनल के वीडियो वाले सेक्शन में मिल जाएगा। और जो कॉलेज हैं टॉप के, अगर वहां पर आपको ये टॉप ब्रांच मिल जाती है तब आप समझ लो आपका सोने पर सुहागा हो गया, मतलब आपके लिए बहुत बढ़िया हो गया। अब दोस्तों अगर बात करते हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग की, उसके पहले अगर मैं सिविल की बात करूं तो सिविल का जो स्कोप है वो गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत ज़्यादा है। गवर्नमेंट सेक्टर में के साथ साथ प्राइवेट सेक्टर में भी सिविल का स्कोप बहुत तगड़ा है। अब दोस्तों अगर मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बात करता हूं तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग में कुछ पार्टीशन होते हो जाते हैं, जैसे मैकेनिकल ऑटोमोबाइल हो जाता है और मैकेनिकल प्रोडक्शन हो जाता है। इसके साथ ही साथ एक आध दो और मैकेनिकल की ब्रांचें जुड़ती हैं, लेकिन जो मोस्ट दो बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती हैं, एक मैकेनिकल ऑटोमोबाइल और दूसरी मैकेनिकल प्रोडक्शन मानी जाती है। ये दूसरे नंबर की ब्रांच आपकी मैकेनिकल की होती है, बहुत बढ़िया ब्रांच होती है। अगर आपको सिविल नहीं मिलता, मैकेनिकल मिल जाता है, या फिर आप मैकेनिकल में ही जाना चाहते हैं तो मैकेनिकल तो सबसे बेहतरीन ब्रांच है आपका प्राइवेट सेक्टर के लिए। प्राइवेट सेक्टर में आप इसको पाँच स्टार रेटिंग दे सकते हैं और गवर्नमेंट सेक्टर में भी मैकेनिकल से वैकेंसियां आती हैं, वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, लेकिन थोड़ा सा सिविल के एवरेज में थोड़ा सा मैकेनिकल में कम वैकेंसी आती है।
एक और जो तीसरी ब्रांच के रूप में जिसके बारे में हम दोस्तों डिस्कस करेंगे वो आपकी होती है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग भी टॉप थ्री ब्रांच में आती है और सबसे बढ़िया ब्रांच मानी जाती है। इलेक्ट्रिकल का दोस्तों गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत तगड़ा स्कोप है। जैसे सिविल का गवर्नमेंट सेक्टर में तगड़ा स्कोप है, वैसे ही इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का भी आपका गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत शानदार स्कोप बनता है। तो ये रही टॉप थ्री ब्रांच। अगर आपको टॉप फाइव कॉलेज में ये टॉप थ्री ब्रांच मिल जाती है तब आप समझ लीजिए आपके लिए बहुत बढ़िया हो गया दोस्तों। इसके साथ ही साथ जो अगली ब्रांच के बारे में हम बात करने वाले हैं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, और इसके साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो मैं आईटी की भी बात करने वाला हूं, मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। ये दोनों ब्रांचें ऐसी हैं जो लगभग लगभग सेम मानी जाती हैं या इनको सेम क्राइटेरिया में रखा जाता है। इलेक्ट्रॉनिक्स से भी और आईटी से भी गवर्नमेंट सेक्टर में कम चांसेज रहते हैं, लेकिन दोस्तों प्राइवेट सेक्टर में तो इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी से जॉब की बहार रहती है, मतलब धुआंधार वैकेंसी इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी वाले बच्चों को लिए देखने को मिलती है प्राइवेट सेक्टर में। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में जाना चाहते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी ऐसी बेस्ट ब्रांच है जहां से आप करके बहुत आगे जा सकते हैं और बहुत शानदार पैकेज पे आप प्राइवेट में आप जॉब कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ दोस्तों एक और ब्रांच होती है जिसको हम इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग बोलते हैं। इसका स्कोप प्रेजेंट टाइम पे बहुत तगड़ा देखने को मिला है। बहुत सारे बच्चे इस ब्रांच से करके बहुत अच्छी सैलरी, जैसे 20 से पच्चीस हज़ार की सैलरी आसान तरीके से देखने को मिल जाती है इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स से डिप्लोमा करने के बाद। एक जो ब्रांच होती है पीएमटी और एक ब्रांच होती है आपकी आर्किटेक्चर, ये दोनों ब्रांच भी बहुत शानदार ब्रांच मानी जाती हैं प्राइवेट सेक्टर के लिए। आपने बहुत सारी ऐसी मूवी देखी होगी जहां पर आपको आर्किटेक्ट का आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ किरदार देखने को मिला होगा। तो आर्किटेक्ट भाई प्राइवेट सेक्टर के लिए तो आप कह सकते हैं शानदार ब्रांच है। बस इसके लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है वो आपकी प्रैक्टिस है, आपका एक्सपीरियंस, आपका नॉलेज होना चाहिए, तब आप आर्किटेक्ट से डिप्लोमा करके बहुत आगे जा सकते हैं, कैरियर आप बहुत तगड़ा बना सकते हैं। बिल्कुल वही कहानी पीएमटी के साथ भी आप कर सकते हैं। तो दोस्तों हमने कुछ आपको जो टॉप महत्वपूर्ण ब्रांच है उसके बारे में बताया, लगभग टॉप फाइव सिक्स ब्रांच के बारे में बताया, और इसके साथ ही साथ हमने top ten, top twenty government college के बारे में भी हमने आपको एक वीडियो में बता रखा है, आप उस वीडियो को जरूर देखो। और ये कॉलेज आपको मिलेगा कैसे, आपको ये कॉलेज या ये ब्रांच polytechnic entrance exam 2024 को क्वालिफाइड करने के बाद मिलेगा। और ये एग्जाम क्वालिफाइड कैसे होगा, तो ये एग्जाम साथियों Learning Day पर लगातार बेहतरीन तैयारी करने के साथ ही क्वालिफाइड आप कर सकते हैं।
कुछ नहीं करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और हमारे साथ WhatsApp ग्रुप पर आपको जुड़ जाना है, जहां पर मैं आपको पर्सनल लेवल पर हर एक सजेशन दे दूंगा। और अगर आप पिछले साल की क्लास देखना चाहते हैं तो चैनल के playlist में आप जाएंगे, वहां पर आपको बहुत शानदार क्लास देखने को मिलेगी। हम लोगों ने polytechnic entrance exam 2023 के बच्चों को भी कंप्लीट तैयारी करवाई थी बिल्कुल फ्री में, और हमारा स्कोर रहा है लगभग 90% बच्चे जिन्होंने हमारे साथ रेगुलरिटी से क्लास किया था, 90% बच्चों को government college मिला है। यूपी के अंदर बहुत शानदार, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे अच्छे कॉलेज मिले हैं। अब उसके बाद हम लोगों ने polytechnic के बच्चों के लिए इतना सब कुछ किया कि हमने उनके लिए फर्स्ट सेमेस्टर की भी कंप्लीट तैयारी बिल्कुल फ्री में करवाई। और ये सब हम इसलिए करवाते हैं क्योंकि हम Learning Day को एक चैनल नहीं एक परिवार मानते हैं। और अगर आप भी चैनल को सब्सक्राइब करके Learning Day से जुड़ेंगे तब आप भी हमारी फैमिली में शामिल हो जाएंगे और आपको भी हम एज अपना छोटा भाई, एज अपनी छोटी बहन मानेंगे। और हर सजेशन, हर सुझाव जो आपको ज़रूरी है polytechnic करने के लिए, और हर सुझाव, हर आपका समस्या का निराकरण जो आप चाहते हैं polytechnic करते वक्त, वो सारी चीज़ें आपको केवल और केवल Learning Day ही दे सकता है। क्योंकि Learning Day, फिर से मैं रिपीट करूंगा, एक चैनल नहीं एक परिवार है। और हम परिवार होने के नाते हम चाहते हैं कि आप सक्सेस हों और government college से polytechnic करें। तो इतनी सारी चीज़ें आपको मिल सकती हैं केवल और केवल Learning Day पर, और वो भी शानदार तरीके से बिल्कुल फ्री में, किसी भी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना, किसी भी प्रकार का और कोई एप्लीकेशन आपको नहीं डाउनलोड करना, बस केवल Learning Day के इसी YouTube channel पर आपको कंप्लीट तैयारी मिल जाएगी। हर्षित सर आपको बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन केमिस्ट्री पढ़ाने वाले हैं। पीयूष सर आपके साथ जुड़ेंगे पहली दफ़ा, इनको पाँच साल का एक्सपीरियंस है फिजिक्स पढ़ाने का। पीयूष सर आपके साथ फिजिक्स डिस्कस करेंगे, मैं आपके साथ मैथ डिस्कस करूंगा। आपका साथी, आपका भाई, आपका बड़ा भाई आप बोल सकते हैं, मैं Saurabh ojha आपको मैथ में गाइड करूंगा। साथ ही साथ जो भी इंफॉर्मेशन, जो भी समस्याओं का निराकरण आपको चाहिए होगा, वो सारी चीज़ें मैं लेकर के आऊँगा। इसके साथ ही साथ आपकी टीम के साथ, आपके साथ आपके पर्सनल सुझावों को और आपकी हर एक समस्या का निराकरण करने के लिए अविरल सर जुड़ेंगे और वो आपसे कंटिन्यू रूप से कांटेक्ट में रहेंगे और आपकी हर एक समस्या, हर एक सुझाव को हम साथ लेकर के आपको polytechnic entrance exam 2024 में इतना अच्छा नंबर दिलाने वाले हैं कि हमारा टारगेट है कि हमारे यहाँ से पढ़े हुए बच्चे, मैक्सिमम बच्चे टॉप फाइव government college में जाएँ और बहुत अच्छी ब्रांच लेकर के अपना झंडा लहराएं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं, इस वीडियो को ज़रूर आप देख लेना। नमस्कार, टेक केयर, थैंक यू, जय हिंद।